हेलो दोस्तों, ragpedia पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। पिछले क्लास में हम लोग डाइस को कंप्लीट कर चुके थे, आज हम लोग Venn diagram स्टार्ट कर रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, Venn diagram में ज़्यादा कुछ है नहीं समझने के लिए, बस दो ऑब्जेक्ट के बीच में क्या संबंध हो सकता है, सिर्फ हम लोग Venn diagram में इसी को समझते हैं। इसमें देखिए तीन केस ही होता है, तीन ही रिश्ता किसी भी दो लोग के बीच में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। चलिए बारी बारी से तीनों को देखते हैं। देखिए स्थिति वन, पहली स्थिति में क्या होगा। देखिए जब दो समूहों में से कोई एक समूह अन्य दूसरे में पूर्णतः समाहित हो। देखिए यहाँ पर आपका थोड़ा सा जनरल नॉलेज भी टेस्ट किया जाता है, क्योंकि थोड़ी सी आपको नॉलेज होना यहाँ पे जीके की ज़रूरत है। देखिए मैं मैं एग्जाम्पल में आपको समझाता हूँ। देखिए यदि समूह ए समूह बी में पूर्णतः समाहित है, अर्थात ये जो समूह ए है ये क्या है, समूह बी में पूर्णतः समाहित है। ठीक है, अभी आपको ये अजीब सा लग रहा होगा, मैं एग्जाम्पल से आपको समझाता हूँ। देखिए एग्जाम्पल के लिए आप जैसे मान लीजिए नई दिल्ली है, ठीक है, और भारत है, ठीक है, एक घेरे में नई दिल्ली है और एक भारत है, ठीक है, ये बड़ा वाला भारत हो गया। तो आपको अब समझ आ रहा होगा। तो यहाँ पे जैसे ए को आप समझ लीजिए नई दिल्ली और बी को समझ लीजिए आप भारत, तो दोनों में मतलब यही है कि दोनों में संबंध क्या होगा, तो नई दिल्ली जो है वो भारत के अंदर आती है। तो हम लोग यहाँ पर क्या रिश्ता दर्शाएंगे, हम लोग इस तरह से सर्कल को ड्रॉ करेंगे कि ये नई दिल्ली है, छोटा वाला सर्कल, और ये जो बड़ा वाला सर्कल आ रहा है ये हमारा भारत है। कहने का मतलब यहाँ पर ये है, ये जो छोटा वाला ए है ये बी के अंदर पूरी तरह से समाहित है, और ये वाला जो इतना दूर एरिया है, ये वाला, ये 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 ए और बी दोनों का पार्ट है, ये ए और बी दोनों का पार्ट है, ठीक है, इसमें ए भी है और इसमें बी भी है, बाकी जगह पर सिर्फ बी है, लेकिन इतने दूर में ए और बी दोनों ही है, क्योंकि यहाँ पर दोनों कॉमन हो जाता है। ठीक है, चलिए देखिए एक एग्जाम्पल और क्वेश्चन देखते हैं। आरआरबी टीसी 2007 का क्वेश्चन है। दी गई रेखाकृतियों में से कौन सी आकृति मुंबई और महाराष्ट्र के संबंध को प्रदर्शित करती है। देखिए नॉलेज थोड़ा सा आपको होना चाहिए जनरल नॉलेज का, कि महाराष्ट्र के अंदर ही मुंबई है, ठीक है, महाराष्ट्र के अंदर ही मुंबई एक शहर है। देखिए अब मुंबई क्या हो जाएगा हमारा, तो मुंबई आप कहेंगे इस तरह से छोटा सा एक सर्कल होगा जो हमारा मुंबई को दर्शाएगा, और ये बड़ा सा सर्कल एक महाराष्ट्र का हो जाएगा, अर्थात महाराष्ट्र के अंदर में मुंबई है। तो कौन सा फिगर हो जाएगा, तो यहाँ पे हमारा सी वाला हो जाएगा। ठीक है, एक एक करके तीन केस है, पहले तीनों केस आप समझ लीजिए, फिर आप आसानी से सवालों को बना पाइएगा। यहाँ पर जरा सा देख लीजिए, तो ये वाला जो एरिया था हमारा, ये क्या था, ए और बी का उभयनिष्ठ भाग, अर्थात दोनों का कॉमन एरिया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
देखिए दूसरी स्थिति में क्या है, जब दो समूहों में से दोनों समूह अलग अलग होते हैं, अर्थात इनमें कोई भी आपसी संबंध नहीं होता है, ठीक है। यदि समूह ए व समूह बी में कोई संबंध नहीं है, जब दोनों में कोई संबंध नहीं होगा तो हम लोग कैसे दर्शाएंगे, दोनों को अलग अलग लिखेंगे, अर्थात दोनों अलग अलग, मामा एक तरफ कर दीजिए, फूफा एक तरफ कर दीजिए बारात में, ठीक है, दोनों अलग अलग हो जाएंगे। तो इस तरह से जब भी कोई संबंध नहीं होगा तब हम लोग उसको इस तरह से दिखाएंगे, दोनों को हम लोग अलग अलग सर्कल से दिखाएंगे, टच नहीं कराएंगे दोनों को, ठीक है। और एक दूसरे के अंदर था भी जैसे पिछले फिगर में, तो हम लोग क्या किए, हम लोग इस तरह से दिखाएं यहाँ पर, लेकिन ये केस नहीं है। यहाँ पर क्या है, ए और बी में दोनों में कोई संबंध नहीं है, तो ए और बी दोनों अलग अलग सर्कल रहेंगे, जैसे यहाँ पे भी दिया हुआ है। अब देखिए इसमें क्वेश्चन है, दी गई रेखाकृतियों में से कौन सी आकृति पुरुष और महिला के संबंध को प्रदर्शित करती है। अब एक बात बताइए, पुरुष और महिला में कुछ कॉमन है क्या? कुछ भी कॉमन नहीं है, तो पुरुष अलग हो जाएगा, महिला अलग हो जाएगी, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा ए, ठीक है। दूसरा एसएससी का क्वेश्चन है प्लस टू दो हज़ार नौ का। चलिए तीसरा केस देख लेते हैं। अब जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो तीन ऑब्जेक्ट पे लोगों के बीच में संबंध पे पूछा जाता है, अब दो पे नहीं पूछा जाता है। यदि दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए तीसरी स्थिति देखते हैं, जब दो समूहों में से कोई एक समूह अन्य दूसरे में अंशतः समाहित हो, अर्थात थोड़ा सा हो, पूरा ना हो। अब आप कहेंगे पूरा का क्या मतलब है, थोड़ा क्या मतलब है, समझते हैं। पहले यहाँ पे समझते हैं, इससे पहले एग्जाम्पल ले लेते हैं। देखिए एग्जाम्पल में जैसे आप क्या ले सकते हैं, मान लीजिए थोड़ा सा क्या क्या हो सकता है, जैसे कि मान लीजिए पुरुष है, एक एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूँ, पुरुष है और बगल में क्रिकेटर है, ठीक है, कि भारत में क्रिकेट बहुत खेला जाता है, ठीक है। अब एक बात है, क्या सारे पुरुष क्रिकेट खेलते हैं क्या? तो आप कहिएगा नहीं, सारे पुरुष तो क्रिकेट नहीं खेलते हैं, ज़्यादातर खेलते होंगे, कम अधिक खेलते होंगे, लेकिन सारे के सारे नहीं खेलते हैं। तो मान लीजिए ये वाला अगर पुरुष का है, ये वाला सर्कल अगर पुरुष को दर्शा रहा है, तो क्रिकेटर जो होगा क्या इसमें ये पूरा इसको कवर करेगा? आप बोलिएगा नहीं। तो हम कहेंगे यहाँ पे कुछ पुरुष जो होंगे इस तरह से, ये वाला जो पार्ट हो गया हमारा बीच में, यहाँ पे ये वाला पार्ट ही सिर्फ क्या होगा, यहाँ पे ये पुरुष प्लस क्रिकेटर, ये दोनों हो जाएंगे। ये क्या हो जाएगा, ये वाला पार्ट हमारा, ये पुरुष भी होगा और क्रिकेटर भी होगा, सिर्फ ये वाला जिसको ब्लू से कर रहे हैं, इन दोनों के बीच में जो ये वाला एरिया होगा इतना दूर, ये पुरुष भी होगा और क्रिकेटर भी होगा, लेकिन पूरा का पूरा पुरुष पूरा क्रिकेटर नहीं हो सकता है, पूरा का पूरा क्रिकेटर सारा पुरुष नहीं हो सकता है, ठीक है। कुछ क्रिकेटर महिला भी होती है, ठीक है, कोई ज़रूरी नहीं है क्रिकेटर कह दिया गया है तो पुरुष ही होगा पूरा क्रिकेटर, ठीक है, महिला भी क्रिकेट खेलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब यहाँ पर अब आप समझिए, समूह ए समूह बी आपस में अंशतः समाहित है, अर्थात थोड़ा सा समाहित है एक दूसरे में, तो फिर उसको हम लोग कैसे दर्शाते हैं, ए और बी का उभयनिष्ठ भाग अर्थात कॉमन ए भाग। देखिए इस तरह से हम लोग डॉट डॉट करके लाइन लाइन करके इस तरह से बीच में एरिया को यहाँ पे हम लोग दर्शाते हैं, ठीक है। तो दी गई रेखाकृतियों में से कौन सी आकृति महिला और शिक्षक के संबंध को दर्शाती है। अब एक बात बताइए आप, महिला है शिक्षक है, क्या सारी महिला शिक्षक होती है? आप कहिएगा नहीं, सारी महिला शिक्षक क्यों होगी, कोई हाउस वाइफ होगी, कोई डॉक्टर होगी, कोई इंजीनियर होगी, कुछ भी हो सकती है। हाँ, लेकिन कुछ महिला पक्का शिक्षक होती है। तो आप कहिएगा अगर ये महिला का सर्कल बनाए हैं हम लोग, अगर ये सर्कल हम लोग महिला का बनाए हुए हैं, एक सेकेंड, अब देखिए मान लीजिए ये सर्कल हम लोग महिला के लिए बना दिए, ये सर्कल किसके लिए है, महिला के लिए। तब एक बात बताइए शिक्षक कहाँ होंगे इसमें, क्या पूरी महिला शिक्षक होगी? तो आप कहिएगा नहीं। क्या पूरी शिक्षक महिला होगी? तो आप बोलिएगा ये भी संभव नहीं है, क्योंकि हर शिक्षक महिला ही नहीं होती, पुरुष भी होती है। तो इसका मतलब है कि इसको ये थोड़ा सा ओवरलैप करेगा, अर्थात ये इसको थोड़ा सा काटेगा, और ये बीच का एरिया जो हो जाएगा यही महिला प्लस शिक्षक दोनों हो जाएगा। जैसे पुरुष प्लस क्रिकेटर था वैसे ही यहाँ पे महिला प्लस शिक्षक हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, ये वाला एरिया हमारा ये महिला प्लस शिक्षक हो जाएगा। तो इस तरह का ऑप्शन जहाँ दिखेगा वहाँ हम लोग मार देंगे। अब ये फिगर बनाना नहीं पड़ता, अभी आपको समझाने के लिए बना रहे हैं, इसके बाद नहीं बनाएंगे। इसके बाद आपको दिमाग में लगाना है अपना कि महिला है शिक्षक है, तो कुछ महिलाएं शिक्षक होगी, तो कुछ का बात जैसे ही आया तो कुछ यहाँ वाला एरिया होगा। जैसे ही सभी का बात आएगा तब हम लोग सोचेंगे कि सभी का बात है तो कोई ना कोई एक दूसरे के अंदर होगा। तो इस तरह से हम लोग रिश्ता को यहाँ पे देखते हैं, चेक करते हैं। देखिए आरआरबी जूनियर इंजीनियर 2008 का क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब जब देखिए हम लोग तीनों चीज़ यहाँ पे समझ लिए हैं, तीनों को जरा सा एक साथ समझ लेते हैं। पहला केस क्या था, पहला केस इस तरह से हो सकता है कि ए जो है पूरी तरह से बी के अंदर हो, ए जो है पूरी तरह से बी के अंदर हो। दूसरा केस क्या हो सकता है, ए और बी में कोई रिश्ता ही ना हो, एक मामा एक फूफा बारात का, दोनों अलग, ठीक है, ए और बी दोनों अलग हो। तीसरा रिश्ता क्या हो सकता है, ठीक है, दो दो मम, एक ममेरा भाई एक मौसेरा भाई, ये लोग में पड़ जाता है, तो वो दोनों क्या होगा, थोड़ा थोड़ा, ठीक है, अंशतः अर्थात जुड़ा हुआ होगा, भाई भाई है दोनों जुड़ा हुआ है, भाई वाले रिश्ते से पूरी तरह से नहीं जुड़ा हुआ है लेकिन जुड़ा हुआ है थोड़ा थोड़ा, ठीक है। तो तीन केस बनेगा, एक में एक एक के अंदर होगा, दूसरे में दोनों में कोई रिश्ता नहीं होगा, दोनों अलग अलग होगा, तीसरे में थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ उसमें एक दूसरे का हिस्सा होगा, ठीक है। ए और बी थोड़ा थोड़ा एक दूसरे से जुड़े हुए होंगे किसी ना किसी वजह से। जैसे अभी हम लोग महिला और शिक्षक का एग्जाम्पल देखे थे, पुरुष और क्रिकेटर का एग्जाम्पल देखे थे, ठीक है। अब ए और बी में कोई नहीं मिलेगा, तो जैसे यहाँ का एग्जाम्पल लेना चाहे नमक और चीनी, कोई मतलब है दोनों में, दोनों अलग अलग होगा। और ए और बी में देखना था तो पहले ही बता दिए थे, नई दिल्ली भारत, पटना बिहार, कुछ भी इस तरह का हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। वेन आरेख की सहायता से तर्क वाक्य कुछ फेरी वाले लखपति है का सही निरूपण निम्नलिखित में से कौन सा होगा। देखिए कुछ फेरी वाले लखपति हैं, सारे फेरी वाले लखपति नहीं है, इनका कहना है कि कुछ फेरी वाले जो हैं वो लखपति है, ठीक है। जब कुछ फेरी वाले लखपति है तो एक बात बताइए आप, देखिए इस तरह से तो हम लोग कुछ दर्शाते ही नहीं है, इस तरह से हम लोग कुछ भी नहीं दर्शाते हैं, ठीक है। दर्शाते कैसे हैं अभी तुरंत बताए हुए थे, इस तरह से ये क्रॉस करके हम लोग कुछ भी नहीं दर्शाते हैं, ये क्रॉस करके हम लोग कहीं भी नहीं दर्शाते हैं, और इस तरह से कवर करके भी, ठीक है। तो कुछ फेरी वाले लखपति है तो इसका कैसे बनेगा, ये फेरी वाले हो गया, और कुछ फेरी वाले तो कुछ को इसमें से छांट के निकाल दीजिए और ये बड़ा सा लखपति हो गया, ये वाला एरिया जो हो गया ये वाला लखपति हो गया, और ये वाला क्या हो जाएगा, ये वाला फेरी वाला हो गया। अब आप देख लीजिए यहाँ पर कुछ फेरी वाले लखपति हो गए, जो सारे लखपति है उसका भी कुछ भाग क्या है, फेरी वाला है, तो दोनों तरफ से सही हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यूपी पीसीएस का क्वेश्चन है, एसएससी एमटीएस 2017, शायद 2019 में एग्जाम हुआ था, शायद वही वाला। वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। देखिए इसमें तीन तरह से क्वेश्चन आता है आमतौर पर, ज़्यादातर क्वेश्चन यही आता है, आपको तीन ठो चीज़ यहाँ पर दे देगा और कहेगा इसमें आपको कि आप इसमें चुनिए कि इस तीनों के बीच में संबंध क्या है, ठीक है। और एक टाइप जो आता है वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे।
दूध, तरल, कलम। अब एक बात बताइए, दूध क्या होता है, तरल होता है कि नहीं होता है? दूध जो है तरल होता है या नहीं होता है? तरल का मतलब क्या होता है? देखिए पहले ही बताया, इसमें आपको थोड़ा सा जनरल नॉलेज का जरूरत हर जगह पर पड़ेगा। देखिए तरल का मतलब होता है तरल पदार्थ, ठीक है, लिक्विड जो होता है। तो दूध तो एक लिक्विड ही है। तो एक बात बताइए, दूध ये वाला है मान लीजिए थोड़ा देर के लिए, तो तरल कहाँ होगा? आप कहिएगा तरल के अंदर में दूध आएगा। ये वाला जो बड़ा वाला सर्कल होगा ये तरल होगा और तरल के अंदर में दूध आएगा। क्यों तरल के अंदर में दूध आएगा? सबसे पहले तरल के अंदर में दूध इसीलिए आएगा क्योंकि दूध भी एक तरल पदार्थ है, अर्थात एक द्रव्य है। ढेर सारे द्रव तरल पदार्थ होंगे लेकिन सब दूध जो है तरल के अंदर आएगा, ठीक है। इसको और कैसे कैसे ऑप्शन चेक कर सकते हैं, देखिए अब वो भी समझाते हैं आपको। यहाँ से हम लोग ऑप्शन कैसे कैसे चेक कर सकते हैं। एक बात बताइए, तरल पदार्थ, दूध, कलम, क्या कलम को दूध और तरल से कोई लेना देना है? कलम तो सॉलिड होता है, ठोस होता है। तो आप कहिएगा नहीं, कलम को तो कोई लेना देना नहीं है। इसका मतलब है कलम जहां भी होगा वो समाज से अलग होगा, वो एकदम अलग खड़ा होगा कहीं पे। क्या यहाँ पे कोई भी ऑप्शन दिख रहा है जिसमें अलग दिख रहा है आपको? तीनों मिला हुआ है। यहाँ पे अलग है, नहीं है। अब देखिए सी में भी अलग है, डी में भी अलग है। तो अब हमको ए और बी चेक करना होगा, अर्थात दूध और तरल का रिश्ता चेक करना होगा। ये तो कंफर्म हो गया कि ये कलम होगा, ये कलम को दर्शा रहा है, ये कंफर्म है, ठीक है। अब आपको सिर्फ ये बताना है कि दूध और तरल में क्या रिश्ता होगा। तो आपका ये दूध जो है वो तरल के अंदर आता है, तो ये किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है? तो ये आपको सी ऑप्शन में दिख रहा है। देखिए यहाँ पे आपको हर जगह पे जनरल नॉलेज का थोड़ा सा जरूरत पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। समाज, दोस्त, दुश्मन, ठीक है। अब एक बात है, समाज में दोस्त और दुश्मन दोनों रहते हैं। समाज में अच्छे लोग भी रहते हैं, बुरे लोग भी रहते हैं, खराब लोग भी रहते हैं, संस्कारी लोग भी रहते हैं, असंस्कारी लोग भी रहते हैं, सब तरह के लोग रहते हैं, ठीक है। तो दोस्त और दुश्मन में कोई संबंध होगा? हम कहेंगे नहीं, दोस्त और दुश्मन में संबंध खूनी दुश्मनी होगा दोनों में। दोस्त और दुश्मन कोई लेना देना नहीं है दोनों को एक दूसरे से। दोस्त अलग होगा, दुश्मन अलग होगा। दोस्त और दुश्मन दोनों अलग अलग होगा, ठीक है। इन दोनों को कोई लेना देना नहीं है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो आप ऑप्शन से चुनिएगा तो एक ही आंसर हो सकता है यहाँ बी नंबर, क्योंकि इसी में आप देख रहे हैं दो ठो अलग है, दोस्त और दुश्मन। बाकी किसी भी ऑप्शन में हमारा अलग अलग नहीं दिया हुआ है। इसमें तो एक के अंदर एक के अंदर एक है, इसका मतलब है कि समाज के अंदर दोस्त, दोस्त के अंदर दुश्मन, इस तरह का कोई मतलब ये नहीं हो सकता है। तीनों जुड़ा हुआ होगा नहीं, ठीक है। डी नंबर होगा नहीं, तो क्या हो सकता है? एक ही आंसर है, ये बड़ा वाला गोला जो होगा, ये बड़ा वाला गोला ये हो जाएगा समाज के दर्शाएगा, और समाज के अंदर में दोस्त और दुश्मन होगा, समाज के अंदर में दोस्त और दुश्मन होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा आरेख शिक्षक पुरुष और महिलाओं के बीच सर्वाधिक संबंध को दर्शाता है? ठीक है, अब एक बात बताइए, शिक्षक है, पुरुष है, महिला है, शिक्षक पुरुष और महिला, तो इसमें कौन सा आंसर हमारा सही हो सकता है? एक बात बताइए, अब पुरुष और महिला में कोई संबंध होगा? आप कहिएगा नहीं, पुरुष और महिला में तो कोई संबंध नहीं होगा। ठीक है, जब पुरुष और महिला में कोई संबंध नहीं होगा, ठीक है, ये जो शिक्षक है तो शिक्षक पुरुष होगा कि नहीं होगा? तो आप कहिएगा हाँ, कुछ पुरुष जो है वो शिक्षक होंगे, तो इस तरह से आप घेरिएगा। फिर आपसे पूछें कुछ महिला शिक्षक होगी कि नहीं होगी, तो आप बोलेगा हाँ, कुछ महिला भी शिक्षक होगी। तो इसी तरह का फिगर बनेगा, एक में महिला हो जाएगी, एक में पुरुष हो जाएंगे। तो ये वाला फिगर जहाँ दिख रहा है मार दीजिए। और कैसे बना सकते थे यहाँ पे, कैसे भी बनाइए कोई फर्क नहीं पड़ता, ऑप्शन चेक करके ही बना सकते हैं कि शिक्षक और पुरुष के कुछ ना कुछ तो संबंध होगा ही होगा। तो शिक्षक पुरुष के अंदर होगा नहीं, ये ऑप्शन गलत हो गया। यहाँ पे तीनों अलग अलग है, ये भी गलत हो गया। और इन दोनों को हम लोग चेक कर लेंगे, इस तरह से भी कर सकते हैं। ऑप्शन एलिमिनेट करने से अच्छा आपको हमेशा दिखेगा कि आप चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए। जैसे आपको शिक्षक पुरुष और यहाँ पर महिला दिखा, तो आप यहाँ पर तुरंत दिमाग लगाइए कि कुछ शिक्षक जो होंगे पुरुष होंगे, कुछ महिला जो होगी शिक्षक होगी, अर्थात शिक्षक के साथ पुरुष और महिला का संबंध हो गया। तो आप तुरंत एक ऑप्शन में खोजिए कौन सा एक ऑप्शन है जो हमें महिला और पुरुष के साथ शिक्षक को जोड़े हुए। तो आपको तुरंत दिमाग में जाएगा कि सी ऑप्शन जो दिख रहा है वो बीच वाला शिक्षक को दर्शा रहा होगा और बाकी दोनों एक पुरुष को और एक महिला को दर्शा रहा होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा आरेख अपराधी, पॉकेटमार, आगजनी करने वालों के बीच सर्वाधिक सही संबंध को दर्शाता है? ठीक है, अब एक बात बताइए आप, अपराधी, पॉकेटमार, आगजनी करने वाले, अपराधी, पॉकेटमार अपराधी होता है कि नहीं होता है? आप कहिएगा बिल्कुल अपराधी होता है ही। आगजनी करने वाला अपराधी होता है कि नहीं होता है? आप कहिएगा हाँ, ये भी अपराधी होता है। आगजनी करने वाला भी अपराधी होता है। तो ये दोनों जब अपराधी ही होता है, आगजनी करने वाला। अब एक बात और बताइए आप, क्या ऐसा पॉकेटमार नहीं हो सकता है जो आगजनी भी करता हो और पॉकेटमारी भी करता हो? तो आप कहिएगा हाँ, ऐसा तो भिन्न भिन्न कोटि का भारत में गुंडा मवाली सब है जो चार चार तरह का क्राइम करता है, खून भी करता है, मर्डर भी, खून भी करता है, उसके बाद आपको बैंक भी लूट लेगा, सब कुछ करेगा। ठीक है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पर यह भी संभव है कि पॉकेट मार आगजनी भी हो सकता है, आगजनी करने वाला पॉकेट मार भी हो सकता है। तो ये दोनों भी आपस में कहीं ना कहीं जुड़े हुए रहेंगे और ये दोनों तो निश्चित रूप से अपराधी हैं, तो अपराधी के अंदर आएंगे। तो इसका मतलब है कि एक सर्कल के अंदर में आएगा पॉकेट मार भी और आगजनी करने वाला भी। तो सबसे पहले आप ये बताइए कि इस ये हो सकता है आपका ये, ये तो बिल्कुल आंसर नहीं होगा।
ये क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये आंसर इसीलिए नहीं हो सकता है क्योंकि अपराधी के अंदर में आएगा दोनों। अपराधी ये अगर बड़ा वाला सर्कल है तो इसके अंदर में एक पॉकेट मार आएगा, इसी के अंदर में आगजनी करने वाला आएगा। इन दोनों के बीच में क्या संबंध होगा इस पर बात नहीं कर रहे हैं अभी हम लोग, ठीक है। लेकिन ये कंफर्म है कि अपराधी के अंदर में ही पॉकेट मार आएगा, आगजनी करने वाला आएगा। तो जहां पर भी आपको अंदर में दिख रहा है बस वही सही होगा। ये तो निश्चित रूप से गलत है क्योंकि अपराधी के अंदर में दिखा रहा है यहाँ पे पॉकेट मार और पॉकेट मार के अंदर में दिखा रहा है आगजनी करने वाले, ऐसा नहीं है। आगजनी करने वाले पॉकेट मार ही हो, ये कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। कुछ होंगे, कुछ होंगे, सब नहीं हो सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर कौन सा बेस्ट ऑप्शन है? बी और सी, ऐसे यहाँ पे दोनों आंसर हो सकता है। ये भी हो सकता है कि नहीं हो, लेकिन जो चांसेस रहते हैं, जो आमतौर पे समाज में देखा जाता है कि पॉकेट मार करने वाला आगजनी भी कर लेता है, ठीक है। तो उस हिसाब से यहाँ पर आंसर हमारा सी ज़्यादा उपयुक्त है, हम लोग सी को आंसर लगाएंगे, ठीक है। ये बड़ा वाला सर्कल क्या हो जाएगा? ये बड़ा वाला सर्कल अपराधी हो जाएगा और पॉकेट मार और आगजनी ये दोनों हो जाएंगे, और ये बीच वाला जो थोड़ा सा हो गया ये पॉकेट मार और आगजनी दोनों होगा। ये वैसा इंसान होगा जो दोनों करता होगा, पॉकेट मारी भी करता होगा और आगजनी भी करता होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए कुछ कुछ ऑप्शन में ऐसा होता है जहाँ पे आपको एग्जैक्ट आंसर थोड़ा सा सोचना पड़ता है कि समाज में क्या इसके हिसाब से आंसर सही होगा, क्योंकि वहाँ पे दोनों आंसर सही लगता है कभी-कभी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आजकल तो सही ऑप्शन आते हैं, आजकल थोड़ा इतना कंफ्यूजिंग ऑप्शन नहीं आता है, जो नया 2017-18 के बाद जो क्वेश्चन आ रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा आरेख चोर, पुलिस और अपराधी के बीच सही संबंध को दर्शाता है? अब देखिए चोर है, पुलिस है, अपराधी है। एक बात बताइए, अब चोर अपराधी होता है कि नहीं होता है? पुलिस का कोई संबंध है या तो चोर से या तो अपराधी से? आप कहिएगा नहीं, पुलिस का कोई संबंध नहीं है चोर से, पुलिस का कोई संबंध नहीं है चोर से, लेकिन चोर का संबंध है अपराधी से। तो आप बताइए अपराधी के अंदर में चोर आएगा कि नहीं आएगा? ये बड़ा वाला अपराधी हो गया और अपराधी के अंदर में चोर आएगा, तो ये वाला फिगर सबसे पहले खोजना होगा हमें कहाँ पर है। और इसके बाद हम कहेंगे जो चोर है, ये जो पुलिस है, उसको इन दोनों से कोई लेना देना नहीं है, उसको आप बाहर रखिए क्योंकि इन दोनों से उसको कोई लेना देना नहीं है। ऑप्शन देख लीजिए कहाँ पर है, जहाँ लिखे हैं वहीं है, सी नंबर ऑप्शन में है, ठीक है। ज़्यादा कुछ इसमें होता नहीं है सोचने के लिए, बस आपको दिमाग लगाना है कि इन दोनों के बीच में संबंध कैसा संभव है, ठीक है। देखिए जुड़ा हुआ तो तीनों हो ही नहीं सकता था एक दूसरे के साथ में, ये होगा नहीं। यहाँ पर देखिए चोर पुल, ए, चोर और अपराधी को थोड़ा सा दिखाया है, क्यों आ, थोड़ा सा क्यों दिखाइएगा आप? जो चोर है वो तो अपराधी है ही, जो चोर है वो तो अपराधी है ही, हर हाल में वो अपराध के अंदर आएगा, तो ये ऑप्शन भी नहीं हो सकता है, ठीक है। तीनों अलग अलग तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि चोर और अपराधी जुड़े हुए हैं, तो यहाँ पे एक ही आंसर बचा सी। जब भी आप फंस जाइए ऐसे क्वेश्चनों में, अभी कभी भी आपका दिमाग काम ना करे क्या सही है, तो आप उसके बाद ऑप्शन चेक कीजिए। अगर आपको आसानी से दिख गया कि हाँ आंसर यही होगा तब तो सही है, आप फंस जाते हैं यदि आप, तो आराम से दोस्तों आप ऑप्शन चेक कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
शेर, लोमड़ी और मांसभक्षी। शेर और लोमड़ी में कोई रिश्ता है? आप कहिएगा नहीं, दोनों अलग अलग होते हैं। ठीक है, दोनों अलग अलग होते हैं। डी को काट दीजिए, तीनों को जोड़ा हुआ है, नहीं होगा आंसर। अब आप एक बात बताइए, यहाँ पे तीनों अलग अलग होगा? नहीं होगा। शेर भी मांसभक्षी होता है, लोमड़ी भी मांसभक्षी होता है, दोनों मांस खाता है, तो दोनों का मांस के मांसभक्षी के साथ रिलेशन होगा। ठीक है, तो ये नहीं हो सकता है। अब आप बताइए बी और सी में कौन सा आंसर होगा? मांसभक्षी के, अब देखिए शेर और लोमड़ी में कोई संबंध ही नहीं है, कोई रिश्ता नहीं है, तो शेर और लोमड़ी में देखिए सी नंबर ऑप्शन में देखिएगा यहाँ पे कोई रिश्ता नहीं है, और मांसभक्षी के अंदर है, मांसभक्षी ये बड़ा वाला सर्कल हो गया और इसके अंदर में शेर और लोमड़ी हो गया, तो सी आंसर हो जाएगा हमारा यहाँ पे, यहाँ पे हमारा सी आंसर हो जाएगा। मांसभक्षी के अंदर में शेर और लोमड़ी आ जाएंगे, ये एक शेर हो जाएगा, ये एक लोमड़ी हो जाएगा। ये तो आदमी का चेहरा बन गया, लग रहा है गुड्डा टाइप। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। दिए हुए चित्रों में से वह चित्र चुनिए जिससे निम्नलिखित अवयवों का समूह सही तरीके से चित्रित हो। छत्तीसगढ़ पटवारी 2016, घर ईंटे पुल। अब एक बात बताइए, घर ईंटे पुल, ठीक है, घर जो बनता है वो किससे बनता है? तो आप कहिएगा ईंट से बनता है, सीमेंट से बनता है, और भी चीज़ों से बनता है, गिट्टी वगैरह, फलाना चिलाना ढकाना। लेकिन इतना तो कंफर्म है कि ईंट जो है, ईंट, ठीक है, इस कुछ ईंट से हमारा जो है घर बना होगा। आप बोलिएगा हाँ निश्चित रूप से सही बात है, ये जो ईंट है ईंट से हमारा घर बना होगा। पुल है, पुल भी क्या सिर्फ ईंट से बनता है? तो आप बोलेगा नहीं, कुछ ईंट लगता है उसमें, कुछ सीमेंट और कुछ बालू, कुछ गिट्टी, इस तरह से। तो आप कहिएगा ये जो पुल भी होगा ये कुछ ईंटा को लेगा, ये पुल ये घर। तो ऐसा ऑप्शन आपको जहां दिख जाए मार दीजिए, बी नंबर ऑप्शन में है। बाकी ऑप्शन को वैसे भी आप देखिएगा तो सही नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे तीनों देखिए, डी वाला तीनों अलग अलग होगा नहीं, ईंट से घर बनता है तो संबंध तो निश्चित रूप से है, और सिर्फ ईंट ही से बनता है ऐसा भी जरूरी नहीं है, इसलिए कोई भी एक दूसरे के अंदर नहीं होगा। यहाँ भी अंदर दर्शाया गया, यहाँ भी अंदर दर्शाया गया। ऑप्शन को हट एलिमिनेट करके भी बना सकते हैं, और आपका दिमाग काम कर जाए तो डायरेक्ट फिगर सोच लीजिए दिमाग में कौन किसके अंदर हो सकता है। देखिए जब एग्जाम में बनाइए तो सिर्फ डायरेक्ट ऐसे बनाइए, सीधा सोच करके कि घर ईंटे पुल, तो कुछ ईंट से घर बना, ये घर जो बना होगा वो ईंट वगैरह सब कुछ जोड़ जाड़ के बना होगा, तुरंत दिमाग में आना चाहिए। तो घर का कुछ हिस्सा जो होगा वो ईंट में चला जाएगा। तुरंत देखिए घर का कुछ हिस्सा ईंट किस में डाला गया, एक ही ऑप्शन था बी में। तो जब आप ऐसे सोचने लगिएगा खुद से तो आपको, आप जल्दी इसको बना पाइएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
वो आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच फलाना चिलाना। स्तनपायी, कुत्ता, चमगादड़। अब देखिए यहाँ पर भी आपका नॉलेज टेस्ट कर रहा है, आपको पता होना चाहिए जो चमगादड़ है ये भी स्तनपायी है, ये भी अपने बच्चों को दूध पिलाती है, ठीक है। तो ये भी है, कुत्ता भी होता है स्तनपायी, ठीक है। ये दोनों ही क्या है, स्तनपायी है। तो स्तनपायी के अंदर में हो जाएगा आपको कुत्ता और चमगादड़, अर्थात डी नंबर, ठीक है। ये बड़ा वाला सर्कल स्तनपायी और उसके अंदर में एक कुत्ता और एक चमगादड़, और कुत्ता और चमगादड़ के बीच में कोई संबंध नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चाय, कॉफी, पेय। पेय का मतलब क्या होता है? पेय का मतलब क्या होता है? तो आप कहिएगा पेय का मतलब होता है कोई भी पीने वाला पदार्थ। चाय पिया जाता है तो आप कहिएगा रोजे पीते हैं, कैसे नहीं पिया जाता है। कॉफी पीते हैं ठंडी में, ये भी पिया जाता है। तो जब दोनों पिया ही जाता है तो आप आराम से कहिए कि एक पेय पदार्थ होगा और उसी के अंदर में चाय और कॉफ़ी होगा। अब आपसे पूछे चाय और कॉफ़ी में कोई संबंध है तो निश्चित रूप से नहीं है। अभी मत कहिएगा कि दुकान पे चाय पीते हैं उसमें थोड़ा सा कॉफ़ी भी डाल देता है चाय में, चाय और कॉफ़ी में संबंध है, ठीक है। वो दुकान वाला एडवांस है इसीलिए प्योर चाय नहीं बनाता है, ठीक है। तो चाय और कॉफ़ी में कोई संबंध नहीं है, बी नंबर यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्याज, सब्जियां, खाद्य पदार्थ। प्याज, सब्जियां, खाद्य पदार्थ। अब एक बात बताइए आप, प्याज क्या है? तो आप कहिएगा प्याज सब्जी है। प्याज क्या है? सब्जी है। खाद्य पदार्थ होता क्या है? खाद्य पदार्थ होता क्या है? खाने योग्य जितने भी चीज़ें होती हैं, खाने योग्य जितनी भी चीज़ें होती हैं उसको हम लोग खाद्य पदार्थ कहते हैं। चावल, दाल, आटा, रोटी, फलाना चिलाना, सब कुछ को किसमें गिना जाता है? खाद्य पदार्थ को। जो भी आप खाते हैं वो सब खाद्य पदार्थ है आमतौर पे, ठीक है। अब आप गिट्टी खाते होंगे तो उसको खाद्य पदार्थ में नहीं गिन लेंगे, ठीक है। तो प्याज, सब्जी, खाद्य पदार्थ। तो एक बात बताइए, प्याज क्या किसके अंदर आएगा? आप कहिएगा सब्जी के अंदर में प्याज आएगा। फिर हम पूछेंगे ये सब खाद्य पदार्थ के अंदर आएगा? तो आप बोलेगा हाँ ये सब चीज़ खाने वाला ही तो चीज़ है, तो खाद्य पदार्थ के अंदर में आ जाएगा। एक ही ऑप्शन होगा बी नंबर। ये सबसे छोटा वाला जो है ये प्याज हो जाएगा, इससे बड़ा वाला सब्जी हो जाएगा, इससे बड़ा वाला खाद्य पदार्थ। खाद्य पदार्थ के अंदर में सब्जी, सब्जी के अंदर में प्याज, ठीक है। इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। अभी मत बोलिएगा प्याज सब्जी ये नहीं होता है, ठीक है। ग्यारह का बी, बारह का क्या हो जाएगा हमारा आंसर? दिख क्यों नहीं रहा है ठीक से। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी आकृति, यहाँ पे मिनटों लिखा हुआ है, यहाँ दिनों है, यहाँ पर महीने लिखा हुआ है। मिनट, दिन और महीनों के बीच में संबंध बताना है। तो बहुत आसान है, महीना के अंदर में दिन होगा, दिन के अंदर में मिनट होगा, तीनों एक दूसरे के इस तरह का कुछ भी संबंध, तीनों एक दूसरे के अंदर में फिगर बनेगा। बारह का ए नंबर।
ठीक है, बड़ा वाला महीना, महीना के अंदर में दिन, दिन के अंदर में मिनट, मिनट और मिनट के अंदर में भी अगर देता तो सेकेंड, चार दे देगा तो बहुत ही आसान था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए निम्न संबंधों राजनीतिज्ञ, ठेकेदार, मोमबत्ती। अद्भुत, मोमबत्ती का इन दोनों से क्या ही संबंध है भाई? मेरे ख्याल से तो कोई संबंध नहीं है मोमबत्ती का। राजनीतिज्ञ, ठेकेदार, मोमबत्ती, राजनीतिक, ठेकेदार, मोमबत्ती, कोई संबंध है क्या? हम कहेंगे निश्चित रूप से कोई संबंध नहीं है इन लोग के बीच में। मोमबत्ती का इन लोगों से क्या रिश्ता? कोई रिश्ता नहीं है, बस ये लोग कैंडल जुलूस भले निकालता है बराबर है कोई ना कोई चीज़ पे, लेकिन मोमबत्ती से लोगों का कोई रिश्ता है नहीं। तो मोमबत्ती जो होगा वो हमारा एकदम अलग दिखाई देगा कहीं ना कहीं पे। तो जहाँ जहाँ मोमबत्ती अलग है वही आंसर हो सकता है। तो एक तो यहाँ पे मोमबत्ती अलग है चार नंबर ऑप्शन में, और एक मोमबत्ती अलग है पाँच नंबर ऑप्शन में, लेकिन इत्तेफाक है कि पाँच नंबर ऑप्शन में दिया हुआ ही नहीं है। दो होगा नहीं, एक होगा नहीं, तीन होगा नहीं, एक ही आंसर बच गया और वो बच गया हमारा चार नंबर। ठीक है, अब आपको समझाने के लिए समझा देते हैं कि ये आंसर होगा कैसे। देखिए जो राजनीतिज्ञ होते हैं, वैसे भी आप तो समाज के लोग हैं, समाज में आपने देखा ही होगा जो राजनीति करता है वही ठेकेदारी करता है। नेतागिरी किया, चार दिन आगे पीछे किया, एगो ठेकेदारी उठा लिया। तो जो राजनीतिज्ञ होता है वो ठेकेदार होता है, और जो ठेकेदार है, कुछ लोग बड़ा बड़ा ठेकेदार जानबूझ के राजनीति ज्वाइन करता है, ब्लैक से वाइट करेगा पैसा। ठीक है, तो कुछ ठेकेदार राजनीतिज्ञ भी होते हैं। ठीक है, जो का पार्ट वो सब छोड़ दीजिए। राजनीतिक भी कुछ ठेकेदार होते हैं और कुछ ठेकेदार राजनीतिज्ञ होते हैं। तो ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए रहेंगे और मोमबत्ती जो है ये अलग रहेगा। तो बस एक यहीं पे हमें दिख रहा है चार नंबर, जो कि सी नंबर ऑप्शन में है चौथा। चलिए आज के लिए इतना ही। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हुए तो वहाँ जुड़ जाइए। और कोई भी दिक्कत आपको होता है, चैनल का नाम आप जाके टेलीग्राम पे सर्च कर लीजिए। ऐसे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक रहता है, वहाँ से नहीं खोले तो टेलीग्राम पे सर्च कीजिए ragpedia. ठीक है, लोगो यूट्यूब वाला ही है, सर्च करके ज्वाइन कर लीजिएगा। और उसके ऑफिशियल हैंडल में जो भी एडमिन पैनल है, अगर आपको कोई भी दिक्कत होता है, कोई क्वेश्चन पूछना है आपको, तो एडमिन पैनल पे जो जाइएगा अंदर डिटेल में, वहाँ पे आप हमको मैसेज कर सकते हैं, या फिर उसका हैंडल ragpedia ऑफिशियल है। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।